जो मर्डर केस हुआ, मर्डर रेप केस हुआ, उसमें तो खास हमें जो प्रोग्रेस नहीं दिख रही। और दूसरी बात ये हो गई है कि जो उसका कवर अप हुआ उसका क्या। तो हम कह रहे हैं कि जुडिशियल इंक्वायरी हो उसकी कवर अप प्रोसेस में, उसके आरोपियों पे भी वही सजा, उनको सजा दी जाए, उनको पकड़ा जाए जो जो उसमें इन्वॉल्व हैं, क्योंकि जब तक वो लोग पावर और एडमिनिस्ट्रेशन में रहेंगे तब तक ये डॉक्टर्स कैसे सेफ हैं काम पे लौटने के लिए।
कोलकाता में सिचुएशन ऐसा है कि अभी हमारे junior doctors अभी भी रास्ते पे हैं, वो भी आंदोलन कर रहे हैं क्योंकि उनकी जो डिमांडें हैं वो अभी तक सरकार ने पूरी नहीं की है।
नमस्कार, न्यूज़ क्लिक में आपका स्वागत है। मैं हूं मुकुंद और अभी हम मौजूद हैं दिल्ली के प्रेस क्लब ऑफ इंडिया पे, जहां पर बंगाल में जो RG Kar मेडिकल कॉलेज में जिस तरह से एक ट्रेनिंग डॉक्टर के साथ नृशंस रेप और हत्या की घटना हुई थी, उसके बाद से जो आंदोलन चल रहा है, उस पूरे आंदोलन को लड़ने वाले junior doctors आए थे और उनके समर्थन में दिल्ली के जितने भी R D A रेजिडेंट डॉक्टर association है वो और ऑल इंडिया रेजिडेंट डॉक्टर्स के लोग भी पहुंचे हुए थे। इसके अलावा जो सीनियर डॉक्टर का है जो लगातार इस आंदोलन के समर्थन में, उनकी फेडरेशन ने भी यहाँ पे प्रेस कॉन्फ्रेंस किया। प्रेस कॉन्फ्रेंस करके उनका साफ कहना है वो जस्टिस के लिए लड़ाई लड़ रहे हैं और जब तक ये लड़ाई जारी रहेगी जब तक न्याय ना मिल जाए। इसके अलावा चूँकि बंगाल सरकार और टी एम सी समर्थक बार बार कह रहे हैं जो राज्य सरकार के पास कुछ भी नहीं है, मुख्यमंत्री बार बार मिलना चाह रही है, डॉक्टर नहीं आ रही, वो तस्वीरें हमने भी देखी जब ममता बनर्जी इंतजार करती रही लेकिन डॉक्टरों का डेलीगेशन नहीं आ रहा है। ये एक परसेप्शन दिखाया गया जो ममता बनर्जी बात करना चाहती है लेकिन डॉक्टर नहीं आ रहा है। लेकिन दूसरा साइड इसका ये है, डॉक्टर का साफ कहना है हम हर समय बात करने के लिए तैयार हैं लेकिन उसमें ट्रांसपेरेंसी होनी चाहिए। इन्होंने पहले लाइव लाइव स्ट्रीम की बात करी थी, जो बातचीत हो उसकी लाइव स्ट्रीमिंग की जाए, ऐसा दो हज़ार उन्नीस में पहले हो भी चुका है। अगर आप लाइव स्ट्रीम नहीं कर रहे हैं तो दोनों साइड को वीडियो आप लेने दीजिए, इंडिविजुअल लेवल पे दोनों वीडियो रिकॉर्डिंग करें, उस पर भी सरकार राजी नहीं हुई। तब इन्होंने कहा जो सरकार वीडियो रिकॉर्डिंग कराए वो फुटेज हमको दे दे। अब जब सरकार इस पर भी नहीं मानी तो उन्होंने कहा जो हमको आप मिनट्स जो है वो दोनों पार्टीज़ के साइन करके मिनट्स की कॉपी दे दीजिए। तो बंगाल सरकार अभी तक इस पर भी राजी नहीं हुई है। तो सरकार भले ये कहे जो उसको वो बात करने को तैयार है, ममता बनर्जी बात करने आगे आ रही हैं लेकिन डॉक्टर्स नहीं आ रहे हैं, लेकिन दूसरा पक्ष ये भी है सरकार इनसे बात करने के लिए जो माहौल बनाना चाहिए, जो इनकी मामूली शर्त है वो मानने को भी तैयार नहीं है। तो सरकार क्या इनकी मांगें पूरी करेगी? और ये क्योंकि अब जो ये सवाल है सिर्फ अभया के न्याय का सवाल नहीं रह गया है, पूरे West Bengal में जो मेडिकल में सिस्टम के अंदर जो करप्शन आ गया है, और डॉक्टर तो ये कह रहे हैं जो उसमें बैठे सिंडिकेट के लोगों ने पूरा ही मेडिकल सिस्टम को अंदर से खोखला कर दिया है। उसके अंदर आज के समय में सिंडिकेट की चलती है, मेडिकल कॉलेज के अंदर डॉक्टर काम करने में बिल्कुल सुरक्षित महसूस नहीं कर रहे, उनको डराया जा रहा है, धमकाया जा रहा है।
ये बड़े आरोप ये लोग लगा रहे हैं और कल सुप्रीम कोर्ट में इसकी सुनवाई भी होनी है। और चूँकि पहले इससे पिछले सुप्रीम कोर्ट ने अपनी सुनवाई में कहा था जो जो रेजिडेंट डॉक्टर हैं, जो जूनियर डॉक्टर हैं, उनको अपनी ड्यूटी ज्वाइन करनी होगी, नहीं ज्वाइन करते हैं तो राज्य सरकार इन पर एक्शन लेने के लिए स्वतंत्र है। और इसके बाद फिर कल एक हियरिंग है, उससे पहले इस तरह का इसे एक शक्ति प्रदर्शन भी समझा जाए जिसमें डॉक्टर ने डॉक्टर ने अपने समर्थन में दिखाया है जो अगर बंगाल के डॉक्टर्स के साथ कोई भी आ, सरकार कठोरात्मक कार्रवाई करेगी तो उसके खिलाफ देश भर के डॉक्टर एकजुट होंगे और हो सकता है वो ऑल इंडिया स्ट्राइक पर भी चले जाएं। और लेकिन इनकी जो बेचर डिमांड्स हैं उन्होंने आज मीडिया के सामने रखे हैं। सुनिए इन लोगों ने पूरी बातचीत में क्या कहा है।
पूरा सिस्टम, इकोसिस्टम हमें मालूम है, कैसे एक मेडिकल स्टूडेंट को एग्जाम दिया जाता है, कैसे वो पास करता है, किन पड़ाव से वो धीरे धीरे बढ़ते बढ़ते मैच्योर होता है। ये सारे चीज़ एक कॉमन पर्सन के लिए जानना असंभव है। So we are at a vantage point. हम लोगों का जो वेंटेज है, bird eye birds eye view बोलते हैं, वो हमसे ज़्यादा कोई नहीं पहचानता है। तो हम लोगों को ये देख के पता चल रहा है कि सिस्टमिक रॉट जो कहते हैं, एकदम अंदर से जो एकदम खोखला हो चुका है हेल्थ सिस्टम बंगाल में, उसको जल्द से जल्द सही करना चाहिए।
ये कोई एक हत्या या रेप नहीं है, इसमें बहुत कुछ साथ में जुड़े हुए हैं और इसका प्रमाण एक के बाद एक सामने आ रहा है। ये इंस्टीट्यूशनल मर्डर जो है, इसमें काफी सारा आदमी लोग, प्रभावशाली आदमी लोग ये सब जुड़े हुए हैं और एक के बाद एक अब सी बी आई ने दो आदमी को और माने अरेस्ट किया है और भी शायद हम हम सुन रहा है कि अरेस्ट होने वाला है। हम, हम हमारे पास ये भी खबर है कि ऑलरेडी कुछ कुछ आ, सरकारी जो डॉक्टर्स का नाम है हम लोगों के पास आ रहा है, रेजिडेंट डॉक्टर्स का नाम हम लोगों के पास आ रहा है, उन लोगों के साथ में डिपार्टमेंटल इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट हो चुका है। तो ये this is the tip of the iceberg. ये हिमशैल का जस्ट एक कुछ हिस्सा हम लोगों का सामने आ, आ रहा है। हम लोग चाहते हैं कि सी बी आई और जो जो संस्थाएं इसको जांच कर रहे हैं उन लोग तुरंत जांच खत्म करके सारा आदमी लोग जो इसके साथ में प्रत्यक्ष या परोक्ष रूप में से जुड़े हुए हैं इसको जस्टिस का दौरे में ले आए और अपना बहन जिसको हत्या या बलात्कार हुई है उसको जस्टिस मिले।
आप लोग देख सकते हैं कि इस इंसिडेंट के लिए हम सब लोग आज एक महीने से ऊपर हो गया है और हमारा प्रोटेस्ट जारी है। एंड uh, आज ऐसी सिचुएशन है कि बंगाल से इन सब लोगों को यहाँ पे आना पड़ा है। एंड हम लोग शुरुआत से ही इनके साथ टच में रहे हैं एंड हम शुरुआत से ही इस कॉज के लिए के साथ खड़े हैं। आप में से कई लोग आए होंगे मीडिया के हमारी सारी प्रोटेस्ट्स में, और हमारी कोई भी डिमांड यहाँ पे आ, गलत नहीं है, हम जस्टिस ही चाहते हैं।
बातचीत तो कोई कहीं भी कर सकता है, हम आप भी कर रहे हैं, मीडिया के सामने कर रहे हैं। क्यों कर रहे हैं? क्योंकि कुछ छुपाने का नहीं है। और पहली बात, अगर आपको बातचीत करनी है तो उस बंदे की सुननी भी तो पड़ेगी।
वो आई प्रोटेस्ट साइट पे, उन्होंने अपना जो भी कहना था कहा और उसके बाद वो चली गई। डॉक्टर्स की नहीं सुनी उन्होंने। और जब डॉक्टर्स की सुनने की बात आती है तो डॉक्टर्स कहते हैं कि भाई आपसे अगर हम बात करेंगे तो हमारे लाइव स्ट्रीम कीजिए, क्योंकि सच में इंटिमिडेशन का माहौल है वहाँ पे, बहुत जायज़ डिमांड है और इसमें कोई भी बहाना सब जुडिस वाला काम नहीं करता है। लीगल एक्सपर्ट्स ने कह दिया है, that is all. वो ना कैसे ही है, हवा में उन्होंने तीर मार दिया है, ऐसा कुछ नहीं होता। There is no justification where why they should avoid live stream talks with the doctors.
लेकिन हमारी जो डॉक्टर लोगों की मांग है junior doctors की कि इसको लाइव स्ट्रीमिंग किया जाए। दो हज़ार उन्नीस में एक बार ऐसे हमारा आंदोलन हुआ था, उस समय सरकार ने लाइव स्ट्रीमिंग करवाया था। तो अभी सरकार लाइव स्ट्रीमिंग से क्यों बच के निकलना चाहती है? क्योंकि वो तीस डॉक्टर तो सत्तर हजार डॉक्टर नहीं, सिर्फ पश्चिम बंगाल के समस्त नागरिक को रिप्रेजेंट करते हैं, तो सभी को जानने का हक है कि क्या बातें हो रही हैं। तो इसी यहीं पे अटकी हुई है। हमारे डॉक्टर चाहते हैं कि ये ट्रांसपेरेंट जो बातचीत हो, ट्रांसपेरेंट हो, सभी को पता चले, लेकिन सरकार कहीं ना कहीं इससे बच के निकलना चाहती है, इसलिए ये बातचीत आगे नहीं बढ़ पा रही।
जो डिमांड्स हम मांग रहे हैं वो बिल्कुल सही हैं and it is just that doctors एक वल्नरेबल पॉपुलेशन होते हैं, तो इसलिए जो सेफ्टी एंड सिक्योरिटी हमारी डिमांड है उसको प्लीज़ कंसिडर किया जाना चाहिए।
हम एक बार फिर अपनी पांच मांग दोहराते हैं। पहली मांग, अभया के लिए न्याय। हम जानते हैं कि यह मामला राज्य सरकार से संबंधित नहीं है, लेकिन हम संबंधित अधिकारियों, सी बी आई और सर्वोच्च न्यायालय से जांच प्रक्रिया में तेजी लाने और अपराधियों को बिना किसी देरी के दंडित करने की मांग करते हैं। दूसरी मांग, डी एम ई, डी एच एस और स्वास्थ्य सचिव को हटाना, क्योंकि अपराध स्थल के आसपास में निर्माण कार्य के आदेश में उनके हस्ताक्षर मौजूद है, जबकि उसे पूरी तरह से घेराबंदी की जानी चाहिए थी। हम यह भी मानते हैं कि वे स्वास्थ्य सेवा प्रणाली में भारी भ्रष्टाचार के लिए भी जिम्मेदार है, जिसके लिए पूर्व प्रिंसिपल संदीप घोष को भी गिरफ्तार किया गया है। हाल ही में सी बी आई ने उन्हें अभया के बलात्कार और हत्या मामले के संबंध में गिरफ्तार किया है, जिससे इस घिनौने अपराध में उनकी सक्रिय संलिप्तता की पुष्टि होती है। तीसरी मांग, अक्षम और लापरवाह पुलिस अधिकारियों के खिलाफ कार्रवाई। प्रशासनिक विफलता और साक्ष्य से छेड़छाड़ के लिए कोलकाता पुलिस आयुक्त कमिश्नर विनीत गोयल को अपने पद से हटाना। डी सी नॉर्थ के खिलाफ उनकी अक्षमता और पीड़िता के माता-पिता को पैसे की पेशकश करने के लिए डिसिप्लिनरी कार्रवाई। डी सी सेंट्रल के खिलाफ अपराध स्थल के अंदर मौजूद एक संदिग्ध व्यक्ति की पहचान छिपाने की कोशिश करने के लिए कार्रवाई।
अभया के बलात्कार और हत्या मामले में सी बी आई द्वारा हाल ही में ताला पुलिस स्टेशन के ओ सी को गिरफ्तार किया गया है, जिससे हमारे राज्य के पूरी कानून प्रवर्तन एजेंसी में हमारा विश्वास कम हो गया है। हमारी चौथी मांग, सभी अस्पतालों और सरकारी स्वास्थ्य केंद्रों में उचित सुरक्षा और कार्यात्मक बुनियादी सुविधाएं। हम क्या मांग रहे हैं? जूनियर डॉक्टरों और सभी स्वास्थ्य कर्मियों की उचित सुरक्षा और संरक्षण सुनिश्चित करने के लिए अस्पतालों के प्रबंधन में संरचनात्मक परिवर्तन आवश्यक है। ऑन ड्यूटी पुरुष और महिला डॉक्टरों के लिए अलग विश्राम कक्ष, पर्याप्त सुरक्षा कर्मी, सी सी टी वी और महिला डॉक्टरों के ड्यूटी रूम के लिए महिला सुरक्षा कर्मी आवश्यक है। साथ ही वार्डों और ऑपरेशन थिएटर के बाहर उचित सुरक्षा व्यवस्था की भी आवश्यकता है। प्रत्येक ऑन कॉल रूम में पैनिक बटन स्थापित किए जाने चाहिए। ऑन ड्यूटी नर्सों के लिए भी इसी तरह की व्यवस्था की जानी चाहिए। हमारे दैनिक अनुभवों से हम जानते हैं कि राज्य की स्वास्थ्य सेवा प्रणाली में कोई उचित रेफरल प्रणाली नहीं है। ग्रामीण या जिला अस्पतालों से सरकारी मेडिकल कॉलेजों में बेड की उपलब्धता और अधिभोग की जानकारी कहीं भी उपलब्ध नहीं है। न ही मरीजों को रेफर करने वालों के पास और न ही आम जनता के पास इसकी जानकारी होती है। कोविड समय के अनुभवों ने दिखाया कि प्रशासनिक इच्छा शक्ति से सरकारी स्वास्थ्य सेवा में एक प्रभावी रेफरल प्रणाली स्थापित की जा सकती है। हम सभी सरकारी अस्पतालों में केंद्रीय रूप से निगरानी किए गए रियल टाइम बेड रिक्त और अधिभोग सूचना प्रणाली के कार्यान्वयन की मांग करते हैं, ताकि मरीजों के उत्पीड़न और डॉक्टरों एवं स्वास्थ्य कर्मियों के खिलाफ सार्वजनिक आक्रोश की घटनाएं को रोका जा सके। डॉक्टरों और मरीजों या उनके परिवारों के बीच बातचीत और सार्वजनिक मामलों के लिए प्रोफेशनल काउंसलर्स की नियुक्ति की जानी चाहिए। अस्पतालों में महिला कर्मियों के साथ यौन उत्पीड़न और दुर्व्यवहार की रोकने के लिए डॉक्टरों, नर्सों और स्वास्थ्य कर्मियों के बीच यौन उत्पीड़न के खिलाफ एक सुरक्षित वातावरण बनाना जाना चाहिए। इस उद्देश्य के लिए राज्य के सभी अस्पताल, स्वास्थ्य केंद्र एवं मेडिकल कॉलेज में सरकार द्वारा एक जेंडर ऑडिट किया जाना चाहिए।
प्रत्येक अस्पताल एवं स्वास्थ्य केंद्र में पॉश दो हज़ार तेरह के अनुसार एक इंटरनल कंप्लेंट्स कमेटी का गठन और उचित प्रबंधन किया जाना चाहिए। हमारी पांचवी और आखिरी मांग, सरकारी स्वास्थ्य सेवा सुविधाओं के सभी पहलुओं में प्रचलित थ्रेट कल्चर को समाप्त करना। प्रत्येक मेडिकल कॉलेज के सभी रेजिडेंट डॉक्टर्स एसोसिएशन निकायों को एक कानूनी इकाई के रूप में गठित करने के लिए आदेश जारी करें। प्रत्येक कॉलेज में छात्र संघ चुनाव आयोजित करें। कॉलेज परिषद और रोगी कल्याण समिति में छात्र संघ और आर डी ए के प्रतिनिधियों को शामिल करने का आदेश दें। प्रत्येक कॉलेज में उन लोगों के खिलाफ डिसिप्लिनरी कार्रवाई करें जिन पर धमकी देने का आरोप है। उचित और पारदर्शी हाउस स्टाफशिप काउंसलिंग सुनिश्चित करें और अनियमित रिक्तियों एवं बैकडोर एंट्री को रोकें। गैर निर्वाचित छात्र इकाइयों का विघटन करें।
जूनियर डॉक्टर जो हमारे हैं उनके साथ हम जुड़े हुए, हम उनके साथ हम फुल सपोर्ट में हैं, उनकी डिमांडों को भी हम सपोर्ट करते हैं और उनके साथ हम खड़े हुए हैं।